Hello friends and welcome to my channel Apna Insurance Wala. Hello friends, जैसे ही कोई पर्सन LIC agency लेते हैं, LIC में एजेंट्स अच्छा business कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा पॉलिसी करें, इस बात को ध्यान में रखते हुए LIC में कई CLUB membership रखी गई हैं। इन CLUB membership से एजेंट की पावर तो बढ़ती है, साथ ही में उसकी ब्रांच में वैल्यू भी बढ़ जाती है। और फिर साथ ही साथ उस CLUB membership को अचीव करने वाले एजेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ती है और हर CLUB membership पाने के लिए एजेंट को बीमा के अलग-अलग टारगेट पाने होते हैं। तो फ्रेंड्स, LIC में जो CLUB membership होती है वो इस प्रकार है: distinguished club, branch manager club, divisional manager club, zonal manager club, chairman club, galaxy club और कॉर्पोरेट क्लब। ये सात तरह के क्लब LIC में होते हैं। हर क्लब की रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है और हर एक को अचीव करने के बाद मिलने वाले बेनिफिट भी अलग-अलग होते हैं। हर क्लब के बारे में एक वीडियो में पूरी जानकारी नहीं दी जा सकती है, इसलिए हमने हर CLUB membership के लिए अलग-अलग वीडियो बनाए हैं। इन वीडियो में उस CLUB membership के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। अगर आपने इन वीडियो को नहीं देखा है तो इन वीडियो को लास्ट में मैं आपको लिंक के रूप में दे दूंगी और आप उसे क्लिक करके बाकी, बाकी के CLUB membership की सारी जानकारी ले सकते हैं। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ZM CLUB के बारे में, यानी जोनल मैनेजर। ये क्लब BM CLUB और DM CLUB के ऊपर का क्लब है। इसकी रिक्वायरमेंट्स और बेनिफिट दोनों ही BM और DM CLUB से अधिक होती है। ZM CLUB के लिए LIC agent को हर साल कम से कम 100 पॉलिसी करनी होती है और हर साल 1,50,000 का कमीशन अर्न करना पड़ता है और ये क्राइटेरिया उसे 3 साल लगातार करना पड़ता है। ये नए एजेंट के लिए है और अगर पुराने एजेंट हैं तो आपको टोटल 300 पॉलिसी इन्फोर्स करनी होती है और ये साल 3 साल लगातार होना चाहिए। इन सब बातों के साथ आपको ये ध्यान रखना है कि लैप्सेशन 15% से कम होना चाहिए। और एक और ख़ास बात ये है कि अप्रैल से मार्च तक के समय में अकाउंट ये सब काउंट होता है, मतलब कि फाइनेंशियल ईयर के लिए ये काउंट होता है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं ZM CLUB के बेनिफिट्स के बारे में। ZM CLUB members को 22,000 रुपीज़ ऑफिस अलाउंस मिलता है, कंप्यूटर मेंटेनेंस अलाउंस 5,000 रुपीज़ मिलता है, सेल्स प्रमोशनल गिफ्ट के लिए 2,000 रुपीज़ मिलते हैं और स्टेशनरी अलाउंस के लिए 1,750 रुपीज़ मिलता है, जिसमें लेटर हेड, एनवेलप और विजिटिंग कार्ड मिलते हैं। 4,000 रुपीज़ टेलीफोन एक्सपेंसेस मिलता है, 2 लाख रुपीज़ का ग्रुप इंश्योरेंस होता है, 2 लाख रुपीज़ का मेडिक्लेम होता है, हाउसिंग लोन के लिए 25 लाख तक मिलता है, जिसमें कुछ पार्ट टाइम कुछ पार्ट पर 5% और बाकी पार्ट पर 9.5% का इंटरेस्ट लगता है। इंटरेस्ट फ्री फोर व्हीलर लोन मिलता है जो कि 5 लाख लाख तक होता है। 20,000 तक का इंटरेस्ट फ्री फेस्टिवल एडवांस मिलता है। 16,500 तक की सब्सिडी ऑफिस इक्विपमेंट्स पर मिलती है। एम एच आर लिमिट यहाँ पे 60 लाख रुपीज़ होती है। कंप्यूटर एडवांस भी मिल सकता है। ऑफिस इक्विपमेंट के लिए भी एडवांस मिल सकता है। Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.